इस दुख की घड़ी में 36 सरकार पुरित परिवार के साथ खड़ी है हमने रेने लिया है कि प्रतिक वितक के परिवार को 5 लाख रुपए और गायलों को 50,000 रुपए शासन की ओर से दे जाएंगे बता दे कि सोंबार को कवरधा में हुए सडक हासे में 19 लोगों की मौत हो गई थी जबकि साथ से जादा लोग घायल बताए गए है आज कवित दाम जिला के अंतरगत कुपदूर थाना के वापानी गाउं में एक सडक दुरघटना हुई है जिसमें 19 लोगों की मौत हो गई है जिसमें 18 महला हैं एक पूरुस हैं और इस सभी एक पीकप गाड़ी में तिंदुपत्ता तोड़ने गए थे वापस आ रहे थे और सडक दुरघटना हो गई और एक दुरघटना हो गई है और हम सभी लोग इस दुरघटना से बहुत दुखी हैं और भगवान से प्रात्ना करते हैं कि उनकी आत्मा को जो भी मिर्तक हैं उनकी आत्मा को सांति प्रदान करें और उनके सोक संतप्त परिवार को इस गहन सोक को सहने की सक्ति प्रदान करें और जो गायल हैं उनके भी सिग्र स्वास होने की भगवान से प्रात्ना करते हैं और इस दुख की घड़ी में छत्तिगड सरकार पिडित परिवार के साथ खड़ी है और हम लोगों ने निर्ने लिया है कि प्रतेक मित्तक परिवार को पांच लाक रुपिये और जो गायल हैं उनको पचास सजार रुपिया सासन के तरफ से देंगे इसके अलावा जो विभाग के तरफ से या विमा की जो रासी है वो अलग है और ये भी प्रसासन को गिर्देश दिया गया है कि आगे इस तरह की दुर्गहटना न हो इसके लिए सावधानी बरती जाएगा